नमस्कार मुद्दा में आपका स्वागत है मैं हूँ रबिंदर चोहान गौहाटी में पिछले कुछ दिनों से चोरी डखायती और छीना जप्ती जैसे अपराद बढ़ गए हैं इस तरह की घटनाओं को हम छोटे छोटे आपराद की श्रेणी में रखते हैं रोजाना हो रही इस तरह की घटनाओं ने राजधानी शहर में रहने वाले नागरिकों के निंद उड़ा रखी है 21 नौंबर को दिन दहाडे पूरवी डेरी के डिस्टिब्यूटर रंजीत बोरा को गोली मार दी गई बाद में पता चला कि रंजीत बोरा के हत्यारों का मकसद उनके रुपे का बेग छिनना था जिसमें धाई लाक रुपे थे 9 नौंबर को गोहाटी में बस का इंतिजार कर रही महिला को बंदुख दिखा कर दो अपराधियों ने उसके सोने के चैन खीच ली मुक्यमंत्री हिमंत बिश्व सर्मा का मानना है कि पिछले एक महिने में गोहाटी में चोरी और डकैती की घटनाएं बढ़ी हैं इसके पीछे उन्होंने ड्रक्स के खिलाब कारवाई बताई है और कहा है कि ड्रक्स के खिलाब सफलता पुर्वक अभियान के कारण इसकी कीमत कई गुना बढ़ गई है और उस खर्च को पुरा करने के लिए अपराधी चोरी डकैती और छीना जप्ती पर उपर उतर आएं उन्होंने कहा है कि पुलिस पूरी कोशिस कर रही है ऐसे अपराध कम हो और इसके लिए कारगर उपाय क्या हो सकते हैं पुलिस की आधुनिक्ता सहित कानूनी पहलू पर भी आज मुद्दा में बात करेंगे हमारे साथ जूड रहे हैं वरिष्ट वकील बीजन महाजन भारत अधरी का वो बयान हम आपको सुनाना चाहते हैं और उसके बाद कारिक्रम में हम आगे बढ़ेंगे बभादान होबा लागे हाधवन ते अमी देखा पाऊं जेतिया ड्राग सोर बीरूधे बहुत बहुत बेशी एक्शन हाई तुसित्या ड्राग सोर मुल बजारत बहुत बाही जए तुसितया हाधवरन जिव लाग अलब ड्राग्स एदिक्ते मानु ठाके बाजुने ड्राग्स वर बेवोखाई करें, त्याओं लुके एनेकवा स्माल क्राइमात मनु निभेख करें, एटु एता हमोग्रो बिश्वरे क्राइमार धारा, ये कारने मौई आमी त्याओं लुको कोई शु जे दुईता पोटिरूत कोरीबो पारुकान, एगरा के मानु हजोडी खुनार से नेराल कारहीलोई जाए, त्याओं अटु जिवन दिटिवाबार बहुत मानु हासे आरु खुनार से न किनी बोनु आरीबो, खेकारने मौई पुलिस हो कोई शु जे आपनालु के ड्राक्स वर पुलिस हो करे लबो लगे, और खाधारन मानु है जाटे पुलिस अरु परत बिश्चाख ठाके, तार बेबस्ता कोरीबो लगे, जुआ एखपता होट सिती पुलिस हे जिमान पारे काम कोरी से, मौई भाबु जे ए फेस तो पार होई जाबो, हमगर हमटे बेबस्ता तो ट्रेनिंग कारे, बोवे जास्ता मोहिला हकल अप्राय कारे, त्याओं लुकाग ट्रेनिंग दिया तो एटाक अठा, किन्टो जैनरेली पुलिस अरु पेट्रोलिंग, पुलिस अरु जितो रियाक्शन खेटो बेशी भाल होबो लगे, और मौई भाबु केटा मान दी ग्वाहाती महानगोरित केवाटाओ अपराद मुलोग घतना हंगोतिता होई, छेन तानिनिया घतना, मोबाइल तानिनिया घतना, बाइक सूरी, एनेकवा धरनोर होगणाई घतना पुलिस थानात रिपोर्ट होई, एटो एटा प्रेट्ताह बान ग्वाहाती आरु खिर कार एजे टीम, आमी ए प्रट्टाह बनार लगात मुकाबिला कोरी बुले आगबाही सू, जुआ काली आमार होकोलो ठानार प्रा जिमान खिनी आमार टीम ओलाबो लागे, हेखिनी टीम ओलाई से, अपर आधिक कराईत्तों कोरी बुले सस्ता कोरी से, अपर आधिर पिशत आधिर उस्ता कोरी से, रेद मारी से, अरो आमी जथेस्तों कोफलता ओ लाब कोरी सू, एख़त को बेसी मान हुआ होँ आमिंए खोढ़ा पुसर कारने अठक कोरी सू आमार सुरी बाइक जी आसले रिकोफारी होई से। जोआकाली सुरी कोरी निया बाइक पुलीस और प्रेजेंसर कारने एरिठ होई जा बोले बाइद्ध होई से। ख़फॉल्व हवे स्वोल्प कोरी के अपरा धिक नियाई गटो जीटों में खास्ती प्रड़न कोरी बोलागे खेटु डियार करने अमीं ख़राई ब्यस्तों ठाकी तो सबसे पहले आपने सुना मुख्यमंत्री ने क्या कहा उन्होंने बताया कि किस तरह से गुहाटी पुलिस इस पर लगी हुई है और साथी उन्होंने कहा कि ड्रक्स खिलाब कारवाई हो रही है और ड्रक्स एक तरह से बजार से गायब ड्रक्स किलत है इसलिए ड्रक्स से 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 करवाई हुई रातो रात एक सो लोगों को हिरासत में लिया गया और जो इस्तिमाल की जाती है बाइक चैन खीचने में चोरी डखैती में उसको बरामत किया गया तो इस तरह से यह कहा जा सकता है कि इस पर सरकार गंभिरता से काम कर रही है आए अब जो हमारे पैनलिस्ट है क्लक्षमी कांदूबे सबसे पहले नेत्ररंजन चौदरी से जाना चाहेंगे कि यह जो कारवाई हुई है पिछले एक महिने में इस तरह के अपराद बढ़े हैं आपके नजर में क्या लग रहा है यह अपराद कि क्यों बढ़ रहा है क्या इस पर करवाई जो हो रही है वो संतूस जनक है पहले तो मैं आपको और अपकी चैनल को धन्यवाद दिना साओंगा कि एसा एक बहुत ही महत्पून इस उपे आज डिसकेशन रखा है यह बहुत ही इंपोर्टेंट हो रहा है है लोग इससे बहुत प्रिशान है और यह जितने भी डिसकेशन है इसको मेरे ख करना बहुत जरूरी है अब सिर्यास के लिए बहुत जरूरी है बहुत सिंथी के कारण है जैसे मैं आजिया अभी आपकी स्टूडियो के बाहर स्कूटर चुर किया हूं मुझे भी कहीं घबरार हो रहे कहीं भाहर जानी के बाद स्कूटर देखंगा यह नहीं तो लेकिन खैर बात है कि न्यूज लाइफ की बिल्दिंग है थोड़ा तो दूर्शास नहीं करेंगे लेकिन एक मतलब खौफ का बाहूल है पता नहीं कहां कौन क्या कर ले आप बाहर जाओ कि कोई चैन खेस लेगा तो यह जो है यह यह लोगों में एक जिसे दर का बाहूल हो रहा है सर्याम लोगों को गोली मार है आप सिक्स माइल में देखिए वह रंजित बुराजी को सर्याम गोली मार दिया गया है तो इस ताइब का जो घटना हो रहा है यह होना नहीं जाहे था और मुझे कहिना कि लगता है यह अद्मिनिस्टेटिव फेलियर तो है ही और रही बार आप क्राइम की जो बात कहा रहे हो हो हमारे साथ बरिस्ट अधिका यह बना देता है तो कहीना कि हमको यह भी एक ब्रॉड सेंस में देखना चाहिए कि क्या इस ताइब का माहौल हो रहे हैं जिसकी कारण लोगों में एक जो अपराद करने के लिए उनको बजबूर होना पर रहा है शाहे वह आर्थिक नितियों की कारण देख लीजे या जो क्राइसिज हो रहा है या भी रोजगारी हो या जो नसिली तब प्रदार्थुका जादा यूज हो रहा है मुक्रमंत जी ने उन्होंने कहा है कि बहुत सारे ड्रॉग्स यह हुआ है और सही भी हमने देखा है लेकिन कहीना कहीं आप देखिए का कि यह पेडलर्स को पक्रा गया है जो बिक फीज है उसको जब तब तबाह नहीं करोगे इसमें आपको सफलता नहीं मिलने वाला है तो मुझे खाल से इसको इन सभी बातों को देखके हुए इनको इसमें ब्रॉडर सेंस ने लेखना होगा कि ना किसी द्रग पेडलर या चैन किसने वालाई क्यूं हो है बेरेखाल से एक ही में बुलूँगा कलेक्टीव एंड प्रिवेंटिव एक्शन सी एपी एक सौट टाम होना से यह प्लैन और लॉंग टाम एक मिनित कुछ सेकंट में लेनूं इसमें पुलिस अरविलेंज का भी ज़रूरी है क्योंकि हर एक बार क्राइम होता है आप द पुलिस, कोट, अदालत इसमें फंच जाता है क्या वहां पर जो एक्शन होने चाहिए वहां पर जो प्रोसेस होने चाहिए वो तेजगती से होते हैं अगर कानूनी पहलू को अगर देखें तो इस तरह के अपराद रोके जाएं इस पर किस तरह की कारवाई होती है क्या वो कारगर हो रही है। He took over the charge as chief minister of Assam, the fight against drugs, at the police level and otherwise, has reached the janet, meaning thereby innumerable seizures there, and thereafter lots of peddlers, even Big Kingpin's, and small-time drug users also, many have been arrested, booked and are still behind the bars because of the reason that Narcotic Drafts and Psychotropic Substances Act to get bail during investigation in cases attributed to sections of the NDPS Act are very tough. The Chief Minister is very correct. The recent increase in crime regarding snatching, small crimes and of course one unfortunate murder. This should not have happened, they have happened. And these small-time crimes have increased because primarily I stay at Juru Pukhulipar. There are a lot of snatching incidents there and those are mostly being done by drug users, consumers, drug users. Because why they are resorting to it now? The crime as regards snatching has increased because the reason that it is very difficult to find drugs in the city of Guwahati as on today because of the activities of the police which is very much on the positive side. And hence, while an user is not getting drugs and if it is to be found, then the price is too high, skyrocketing prices and therefore they are resorting to these small crimes. I am not, the nomenclature I am using small compared to mother, that is why. Meaning, I am not meaning there by that snitch snatching is a small crime, I am not meaning that. But a quantum has gone up. The Chief Minister is very correct. He is a, I mean, man of the moment, man on the street, all throughout, 24-7 and whatever he has said, we have heard it right now and he is very, very correct. And the new commissioner of police who has taken over charge, experienced officer, competent officer and the entire team of Guwahati police will definitely do the needful to nip these crimes in the bud in the coming days with their concerted effort. And at the same time, decrease in crime doesn't depend only on the police. There has to be concerted action. Nagori committees are there. People are involved. Their involvement should be enhanced so that the crime rate comes down in the city. Thank you. How does crime rate come down in the city of Guwahati? You see, in the Indian criminal justice delivery system, if crime rate has to come down, there has to be proper investigation. Meaning thereby, the investigating agency is to collect ocular evidence and at the same time, they must carry out investigation in a scientific manner. If the investigation is bad, the charge said, after end of investigation, which should be submitted, would be a very weak one. And thereafter, when the case reaches the floor of the court, there is every possibility that a defense would win the case and the prosecution would fail. There has to be concerted effort. Investigation has to be full proof, compartmentalized. Meaning thereby, ocular evidence is to be collected in a right manner. Investigation is to be carried out in a most scientific basis. So that, when the charge sheet is filed, it has to be a tough one for the criminals. And thereafter, on the floor of the court, it is very, we are very sanguine. That the prosecution would win the case. Meaning thereby, the defense would be defeated. And thereafter, the consequential result would be, the criminal would be convicted and would be in jail. And deterrent punishment in today's society, EJ must, because it would teach the youngsters who have a tendency to commit crime, to be away from the path of crime. And thereby, the crime rate would come down. And it is a right question you have asked. And the answer would be, there has to be concerted effort and absolute coordination between the investigating agency and the law officers of the state in court, so that criminals are brought to book. And the consequence would be, there would be, the crime rate would come down. This much, thank you. जी, हम चर्चा को आगे जारी रखेंगे और इस पर सरकारी पक्स भी आना बाकी है. लेकिन फिर हाल वक्त हो चला, एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद चर्चा जारी रहे. ब्रेक बाद आपका मुद्दा में स्वागत है. हम बात्चित कर रहे हैं कि अपराद किस तरह से कम हो गोहाटी जैसे शहर में. और इस पर थोड़े देर पहले कॉंग्रेस के प्रवक्तान नेपर रंजन चौधरी ने जो आप आरोप लगाए एक तरह से सरकार को किस तरह से काम करने चाहिए उस तरह से नहीं हो रहा है. उन्होंने सरकार का समर्थन भी किया और फिर सवाल भी खड़े किये. पर मुद स्वामी ये सब सुन रहे थे. आप कुछ कहना चाहते हैं. नहीं दीखे, आज मैं सबसे पहले धन्यवाद दूँगा कि आपने एक बहुती गंभीर विशे के उपर में आज भी मर्स रखा है और जिसको पुर्वक्ताओं ने काफी सुन्दर तरीके से सब्जेक्ट को रखा. विशेश करके जाने माने अधिवक्ता सिर्भी जेन है कि जो कानून मेवस्ता की स्थिति उसके बारे में और हमारे सीम साब ने जो इसके पहले जो आपने स्ट्रेटमेंट दिखाया उसमें सीम साब ने इस बात कर जिक्र किया कि ड्रक्स के विरुत में आसाम सरकार की जो सक्त नीती है उस सक्त नीती की वज़े से जो अपराद इसको चलाने का प्रयास कर रहे हैю कि ड्रक्स के कारण उन लोगों को काफी लोगों को परिसादी हुई है जो कि इस धंदे में समलित है या जो ड्रक्स का सेवन करते हैं तो मैं जैसे ब्यवसाइप के लाके से आता हूं तो हम देखते है कि जो कई जो हमारे युवा लोग हैं वो भी इन दिनों में ड्रस का सेमन उनमें में एक सेमन करने की परवर्ती भड़ी है जो कि एक चिंता का विसे है और यह सिर्फ एक राजनीतिक या पुलीस और परसासन का विसे नहीं समाज को भी इस पर सचेतन होकर करके क्योंकि ड्रस का स जो करते हैं उनके विरुद्सक्त नीती होनी पड़ेगी लेकिन जो ड्रक का सेवन करते हैं उनके परती हमें एक सहनबुती का रविया अपनाना पड़ेगा और रीहेमिटिशन करके समाज का और परिवार के लोगों का भी दाइत्व है कि उन लोगों को हम लोग जो वो है वो दुख और दर्द को बरदास नहीं कर सकता और जब भी उसके उपर में कोई छोटा मोटा दुख दर्द भी होता है तो वो नसे की उनको एक लग पड़ जाती है जो कि मेरे ख्याल से एक समाजी विसे जादा है और इसमें जो हमारे जो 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 डॉक्टर्स है या जो बीहेबिटिसेंट सेंटर्स है वो लोग इसमें या मनोचिकिचसक है वो लोग इसमें काफी एक बड़ी भूमी का निभा सकते हैं और अभी हो मिनिस्टर साब ने भी इस विसे में जब संसद में जब चर्चा हुई तो उन्होंने कहा कि उन लोगों ने पूरा एक इंडिया में और उस मेपिंग के द्वारा उन्होंने 472 डिस्टिक्स उन्होंने सिनाप किये और 472 डिस्टिक्स जो सिनाप किये मेपिंग के द्वारा सर्वे के द्वारा आईबी और रो की रिपोर्ट के द्वारा वो उन्होंने हर स्टेट को भेजा है कि इन 472 डिस्टिक के उपर में विसेश طोर पर नजर रखी जाये और कहां से डुरक्स का जो कार्वार हो रहा है उसके बिसे में जो आसाम सरकार बहुत ही सब्सक्राइब है और हम लोग ड्रग प्री asam और ड्रग प्री इंडिया हमारा मूल लक्ष है अभी जो सियम साब ने भी इस बात को कहा कि पिछले मेने में कुछ छिंताई की और इस तरह की घटनाई भड़ी है आपने एक मडर का भी जिकर किया तो एक राजनीतिक दलका कारेकरता होने के बाद नाते मैं ये जरूर कहना चाहूंगा क चाहे चिंताई की घटना हो चाहे हप्तिया की घटना हो अगर एक भी घटना अगर मेरे आसाम में होती है तो उसकी नेतिक जीमदारी हमारी है और हम ये चाहेंगे कि आसामने एक भी घटना ना हो लेकिन देखिए जो आज अगर आप अगर हम कुछ तथे भी हम आपके सामन पावर एक्ट जो है जिसको हम अपस्वाब बोलते है अफस्पए उसको बिड़ा करीब 65% जो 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 जुग्राफिकल एरियाज है असाम के उसमें अपस्वा को उसमें विड्रो किया गया है मैं बता रहा हूँ लेकिन हम आज बात कर रहे हैं गुहाती में जो प्राइम रेक प्राइम में जो बढ़ गया है मैं उसके प्राइम उससे भी 65 परसंट जो जो जोग्रिफ के लिरे में विड्रो किया है यह आसाम की सुधरती कानुन विवस्ता का एक गुधार्ण है दूसरा आसाम पुलिस के जो कारे कलाप है उन कारे कलापों को सम्माम देते हुए आसाम पुलिस को प्रेसिदेंट्स कलर में इसी साल मैं मैंने में मिला है और इंडिया टूडे में अभी यह सर्वे आया है उस इंडिया टूडे के सर्वे के हिसाब से जो मोस्ट इंप्रूड बिग स्टेट है उसमें आसाम को जो है सर्वचस्तान मिला है और क्राइम रेट जो है गौहाटी का यह गौहाटी का ज एक शुनार पर्सेंट कि कमी आई तो ऐसा नहीं है कि आसाम पुलिस बहुत अच्छा काम कर रही है। जिन्दा में इस बाद को सिवकार किया लेकिन एक रादितिक दल का कारेकरता होने के नाब्दे अगर आसाम में या गोहाटी में एक भी घटना अगर घटती है तो उसके नैतिक जिम्यदारी हमारी है और हमें कोशिश करेंगे कि आसाम को और गोहाटी को हम लोग क्राइम मुक है की नहीं पुलिस का जो मेकेनिजम है वो यहां ठीक से लागू हो पा रहा है की नहीं लोग आस्वस्त होना चाहते हैं देखिए इतना छिना जप्ती के अभी हाली में देखिए जो आसाम पुलिस में टॉप टू बॉटम मानने मुख्यमंतरी मौदय परसनली इस बात को मॉनिटरिंग कर रहे हैं और जहां जो जरूरत होती है अभी देखिए रदो बदल भी किये गए हैं पुलिस परसाशन में रदो बदल किये गए हैं और मुख सब्सक्राइब अब आम आदमी पार्टी के जो राजिय सनियुजक है लक्षमी कान टूबे इनके पास जाएंगे लेकिन फिलहाल एक वक्त होग चला है ब्रेक का ब्रेक के बाद लक्षमी कान जी के पास जाए प्रियाँ में आदिमें आपको मुद्दा में मुद्दा में हम बात सिट कर रहे हैं गुआटी में बढ़ रहे हैं अपरात किस तरह से कम हो और चलते हैं इस पार से आप सरकार जो कदम उठा रही है क्राइम को कम करने के लिए ये कितना संतोस जनक है आपके नजर देखिए एक बहुत ही इंपोर्टेंट इसू है सबसे पले तो आपके सभी दसकों को मेरा परणाम ये जो इसू है ये कोई आज का इसू नहीं है काफी पुराना इसू है अगर आप आप डाटा पे जाएं 2017 से लेके 2022 तक का जो डाटा NCRB का है नेशनल क्राइम रेकोड का है तो असम में इस्पेसली हर साल क्राइम बढ़ रहा है आज जो मुक्यमति साब लेकिन अगर आप NCRB की डाटा कर बात करेंगे तो पिछले साल ये क्राइम रेट जो है कम हुआ है न और तीसरा जो क्रिमिनल माइन के जो लोग हैं जिसको कंट्रोल नहीं कर पाना ये तीन बेसिक कारण है इस तरह का क्राइम होने का पहला चीज यह है कि आप महंगाई कम नहीं कर पा रहे हो गरीबी आप कम नहीं कर पा रहे हो देश का जो असम का आर्थिक अवस्ता है वो द पोलिस जितनी होनी चाहिए उतनी पुलिस है नहीं इनके पास सब्से पहली बात जो आउनी पुलिस होनी चाहिए हर एक लाख पर जो आइडल जो नंबर से वो 300 है जो की बरतमान में असम में सत्कर नहीं पुलिस वाला जो महाजन साब कानून के जंकारी है उनको ज़्यादा जनकारी होगा इसके बारे में, दूसरा जो बिना आर्म वाले जो पुलिस फोर्स हैं, उनका जो एक आइडियल रिस्यो होता है, हर एक लाख जनसेंख्या पे 250, जो अभी अभी असम में केवल 60 है, केवल 60 है, तो ये जो बहुत बड़ा जो कमी है पुलिस प सिरर लिजी या मुख्यमंद्रि की जो भी संतवना देना है, वो देना उनका काम है क्योंकि कोई भी क्रा आइम करना नहीं चाहता है, उनके बास जो भी रिसource है को क्रोल करने के को कोसिस करें скорее कोई भी मुख्यमंद्रि या कोई भी राजनेता Quinnika-ul already तो इसके गौहांटी में उसका अभाव है गौहांटी में कमी है वहां पर दूसरा चीज गौहांटी सिटी में आप CCTV केमरा ना के बराबर है अब लगबग 300 सारे 300 CCTV केमरा इनके पास है इन लोगों ने एक प्रोजेक्ट लांज किया था गौहांटी स्मार्ट सिटी सर्वलेंस प्रोजेक्ट के नाम पर जिस पर की गौहांटी स्मार्ट सिटी लिमिटेर और असाम पुलिस दोनों जॉइन बेंचर होके इन लोगों ने 4000 ये 2021 का डाटा ह 4000 CCTV केमरा लगाने के बाद था और इसके उपर यहां पर जो इनका फंड था वो 2300 करोड का फंड था कि रिसोर्स की कम है बहुत सारे नियूज में यह हम लोगों को देखने को मिला कि जो पुलिस पेट्रोलिंग करती है पुलिस पेट्रोलिंग करने के लिए जो डीजल चाहिए गाड़ी में डालने के लिए उनके पास पैसा नहीं रहता है और अभी भी सायद वह 22 करोड रु कि इन सब चीजों को मैं बताऊं कि आखिर क्राइम हो क्यों रहा है और क्राइम क्यों नहीं रुक रहा है आज यह आज बड़ा है और कल घट जाएगा तो हर कोई चाहता कोई नहीं चाहिए अब दोजा जो एंसी आर्भी का डाटा में आपको आप पूछ रहते बताएता कि 2017 में हर एक लाख population में असम में 78 केस ऐसा हुआ है जो criminal recorded केस है दूसरा वही केस दिल्ली में है 60 और वेस्ट बेंगोल में है 51 यह 2017 का डाटा है 2018 में यह डाटा बढ़के असम के लिए हो गया 86 और 2021 में यह डाटा बढ़के हो गया 151 और 2022 का डाटा यह बता रहा है कि यह 24 केस ऐसा है जो harassment related है और 225 केस जो पोस्कों के अंदर यह यहां पर केस रिश्टर हुआ है तो अगर डाटा भी देखा जाए कि 2017 में जब 78 था 2018 में 26 हुआ 2022 में बढ़के 125 हो गया तो यह बढ़ रहा है लेकिन ठीक है उससे जरूर इसके ओपर सीख लेनी चाहिए सरकार को और जो भी उनके पास रिसोर्स है जो कि रिसोर्स तो कम है पूलिस तंत्र जो है जो पूलिस है वो maximum पूलिस आप देखिए इसमें कोई दोर आनी है कि व्या आई-पी ट्रीट्मेंट में लगे हुए थे पूलिस कर्में उनको हटा लिया जाएगा पूलिस को जितना रिसोर्स नहीं दे पाएंगे तो पूलिस भी बैचारा क्या करेगा उसके पास भी लिमिटेशन है एक पूलिस वाला चेचे पूलिस का काम कर रहा है वो अबर यह को जाएगा लगा आपक एप लुगा ल लुगना जी आपकी वाला ट्रीट्मेंट में लुगना, खेर देंट पी लिमिटेशन है जी पी बैचारा कि मुझे है पूलिस देना पूलिस वी बैच्छ संव जी । लेच्छ कोरो लाटर में अड़र पोलिस अन्य पलिस, इस two are separated, among many other thing entirely. And that is, Pakas Singh versus Erena of India. Then a direction was given that in every state in India, investigation police and law and order police are to be separated. That is, much water has thrown down the Brahmaputra, much water has thrown down the Ganges. But this is being carried out that Supreme Court directive, article 142, in a phased manner. when this would be carried out then law and order police would be different and investigation police would be different that my friend has said whatever he is saying now that would be end of the problem but it needs a lot of resources so definitely it would take some time but that dictate of the apex court way back in 2006 in Prakash Singh versus Union of India when it is carried out to the health meaning thereby differentiation of investigation police and law and order police the end result would be very good this is the law of the land this is one has to agree because that was an authority of the apex court and under article 142 you cannot what the constitution says you have to follow it article 142 you are be with me this is no point of argument but whatever was said whatever was said priority wise it is being carried out in all the states and god willing it would be carried out and the end result would be very good the resources need to be increased this is a very good question but i'll to death i individually feel even the police authority possibly it is on the end their discussion is also many discussions are taking place first of all the root of all crimes so far as where the gunghati is concerned is the floating population one has to agree can you see house owners are primarily to be blamed in primarily in jalukbari under jalukbari police station nunmati police station hatigam police station primarily these places and mostly in all places the house owners when he or she gives out a house on rent he gives it he or she gives it to rent to people he who do not possess even a single id proof so meaning thereby the house owners rent out their houses part of their houses or otherwise to people of doubtful integrity now i individually feel to bring down the crime rate in gunghati it it is an inside job it cannot be outside people cannot come from outside gunghati and do the job at night and move out that cannot happen there has to be surveillance reconnaissance or whatever be it during the course of the day or during the course of the night and thereafter the crime is committed so first of all i individually feel the root of all these problems is this this tenants who are of doubtful integrity they should not have got a house on rent rent at the first instance this has to be stopped how it is to be stopped many years back there are some circulars from the home department or state police that every house owner is to deposit the resume of their tenants to the local police station this has not been carried out this has not been carried out because the reason that there is no if it is not the resume of the tenants or if it is not if they are not deposited to the nearest nearby police station or nearest police station or the endemic police station there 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 no penalty can be imposed on the house owner he cannot be penalized so i feel in the indian criminal justice delivery system to prevent crime so that these unscrupulous tenants are brought to book the house owners must give the resume of their tenants to the local police station that has to be incorporated not in an administrative circular but a law has to be brought as big as that or by inserting any section in any panel law for the time being enforced in india meaning thereby in asa meaning thereby in guhati so that the house owners are penalized panel provision is there if assuming a tenant takes a house he commits a crime his buyer daughters are not being provided to the local police station by the house owner then some penalty has to be imposed on him meaning thereby monetary penalty or it would has to be a cognizable offense and thereafter even imprisonment it has to be there if the penalty is imposed imposed this floating population who take houses on rent thereafter do surveillance and reconnaissance and thereafter commit crimes that would come down and therefore any house owner who gives a house on rent does not disclose the identities of his or her tenant to the nearest police station if he is penalized then definitely the resume the bio data the particulars of the tenants each and every tenant scrupulous or otherwise would be deposited to the police and the police would be at liberty to catch the wrongdoers who leave as tenants immediately so this change in law or incorporation of some section in any particular panel law for the time being enforced in india meaning thereby in the state of asam or in guhati particular this has to be carried out if the house owners are penalized for non-disclosing identity of their tenants then definitely the bad would be taken out bad would be there will be two divisions good tenant and bad tenant and the bad tenant would not guess houses on rent that thereby half of the job of the police should be over and the crime rate would come down this is my suggestion and i feel this is the right solution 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 uh this is this is this is a very this is this is this is prevalent throughout the world most of the crimes committed in any part of the world are being done by insiders and why i am saying that inside job inside job is very difficult to prevent but anyway to prevent any crime meaning thereby inside crime as well there has to be deterrent punishment say in a case of 379 when something is stolen what is the quantum of punishment so far as say section 379 of the indian penal code is concerned it is only three years and if it is carried out in a dwelling house then it will be section 380 of the indian penal code then the quantum of punishment is it may go up to seven years now in my understanding as a student of law section 379 of the indian penal code meaning thereby theft if deterrent punishment is there then definitely the crime rate would come down regarding this sort of offenses in 379 the quantum of punishment is three years assuming like mdps narcotic drugs and psychotropic substances act there is a very stringent section lot of vigors are there that is 37 of the narcotic drugs and psychotropic substances act there if somebody is arrested if he is to be released on bail the first the public prosecutor has to be heard it is a must and if the public prosecutor opposes the application for bail another ndps act that a court cannot grant bail provided it doesn't form an opinion that the accused for whom a bail application has been moved is not guilty of that offense and that while on bail he shall not commit any offense on bail so i individually feel in a case of theft section 379 ipc when recoveries are there they are the quantum of punishment should be enhanced it is three years now in case of house theft it is seven years it has to be enhanced and that clause has to be incorporated meaning thereby bringing an amendment in law that the court is to form an opinion in a case of theft where recoveries are have been made that the accused shall not be released on bail if the court has not formed an opinion that he is not guilty of theft and another rider is there and that he shall not commit any offense on bail if he doesn't come out on bail remain there for more days more months in jail that would be a deterrent so far as the thief is concerned that particular thief who is already under detention and a strong message will to go to the budding criminals who are with all respect they are moving outside moving staying outside detention so that message has to go deterrent punishment is a must and by deterrents the crime let would come down with us we will be charged with an interview we will have here for the Pretty It is good but we will take a short break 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 will be done मुद्दा में अगवा फिर आपका स्वागत है ब्रेक में जाने से महत्पून सुझाव विजन महाजन के तरह से किस तरह से माकान मालिक जो है वो अगर किराइदार के बारे में सूचना देते हैं पुली स्थान को तो ाधा काम आसान हो जाता और उसी तरह से उन्होंने एक और महत्पूर्ण सुझाव दिये हैं कि जो चोरी की समान है और चोर जो पकड़े जा रहे हैं जो क्रिमिनल से अपराधी पकड़े जा रहे हैं अगर उनके पास सबूतों के साथ पकड़े जा रहे है तो उनको बेल क्यों दे दिया जाता है उस पर भी संसोधन के जरूरत है कानुनी जो संसोधन के जरूरत है जुससे उसकी सजा बढ़े और सजा अगर बढ़ती है तो इस तरह की अपराधों पर भी नियंतरण होगा इन सब सुझाओं पर आपका क्या कहना है ने तरदें चोधरी आपका सैमत है आप ही कुछ सुझाओं जी डेफिनेटली यह आइन की बहुत बरिष्ट आइनग्या है तो इन्होंने अलग-अलग पहलों पे बहुत बिस्तार से इन्होंने ग्यान दिया है और इसमें हम कोई दीमत भी नहीं है मेरा यह कहना है कि एक आम जनता की हैसियत से मुटे-मुटे अगर हम बात को देखें ब बहुत सारे मॉर्डर्स के तो ऐसे भी आए कि वह मतलब उनका मुटीब भी पता नहीं हुआ हो दीन दहारे दकाइती हो रहा है सेंग खिसने वाला है अलग-अलग तैप का है तो यह हमें देखना है कि क्यूं हो रहा है हमें अलग-अलग पहलों को देखना होगा लेकिन क्ली नहीं लेकिल बहुत सारी इस ईश तो दूबारा में उसको हो रिपीट नहीं करना साहूंगा लेकिन इस यकाने के हैं बहुत ही संखेपे में यहीं क्योंगा कि जैसे महाधन जी ने भी कहा है कि फ्लाडिंग और प्लोपुलेशन उन्होंने कहा है जो किराइदारों की बारे में पता नहीं सलता है तो इसमें शायद सर आप और इसमें थोड़ा और बात कर पाएंगे कि यह बीच सिस्टेम जो है क्या उसमें भी कोई असार नहीं हो रहा है क्या कुलिस रिफॉर्म की जरूरी है तो इसमें तो साइब बानिये केंद्री ग्रहमंत्री भी है और हमारा ग्रहमंत्री तो सीफ मिनिस्टर जी है तो इनको भी देखना सहीं कि क्या बीच सिस्टेम या जो है कि यह सब क्या असार हो गही साहिए आपके पास रिसोर्स की कमी हो चैलेंजेस हो वह इल्नेस में है और हम यह चाहते हैं कि यह जो फेल्ड मशिनरी है बुर्यक्रेशी क्या हो रहा है इन ब्यवस्थाओं पर कंड्रोल नहीं क्या जा रहा है इसमें ध्यान देना बहुत ही आनेवारी है यह बहुत आज में बेलतोला से आपके स्टूडियो हो रहा था बिल्कुल जन्तावन की सामने लास्ट गेत में मैं अभी यहीं पर बूल रहा हूं आप जाके दिखे वहां पे एक लल बत्ती था ताइम दिखाता था आज काल वो चल नहीं रहा है अभी भी आप देख सकते हो तो अगर लासगेट में ही यह हाल है तो आप CCTV कहां से आएगा किस तरह से होगा तो वो विल्नेस की कमी हमें कहीं न कहीं देख रहा है और वो नाकामियों को धखने के लिए कहा ड्रग पेडलास और यह सब कहा जा रहा है ड्रग पेडलास पक्रेंगे बिलकुल हम इसको लिए हम धन्य और बिल्स देख लगतेंगे लेकिन उससे आगे क्या है उसका जो किनिजा जो में जो बरे बरे मश्चल है उनको क्यों पक्रान नहीं जा रहा है और जो ढड़ी मचली क्राइम के उसको भी पकडदे बात कर रहे हैं ठीक है आपकी बात आपने कई है हम लक्शमिकान दूबे आपकी पार्टी, CkteV को लेकर बहुत मुखर रती है, और जो वादे आपकी पार्टी ने दिल्ली में किया, वह अभी तक नहीं लग पाया हैं, लेकिन गुहाती में CCTV की प्रयाप्त संक्या, जो वादे किये गये, वह नहीं लग पाया, यह भी PCTV को लेकर आप क्या सुझाव देना चाहते हैं क्योंकि हम देखें कि इंटीग्रेटेड ट्रैफिक मेनेजमेंट सिस्टम जो है जिसका सवाल नेतरंजन चोधरी ने भी उठाया वो अल्रेडी ऑपरेशनल है आप कुछ कहना है सबसे पहले तो मैं ये बात प्रियर कर दूँ कि दिल्ली में इतनी भी CCDV केमरा चाहिता उससे ज्यादा लग चुका है लेकिन अभी भी सवाल खड़े होते हैं मैंने एक सिर्फ गुदारण दिया दिल्ली का मैं बता दिल्ली में पुलिस वेवस्ता हमारे पास नहीं है उसकी बावजूद भी हमने CCDV केमरा हुआ पर लगाया है तेकि महाजन साब ने जितनी भी सारे जो एड़वाइस दिये हैं वो हमसे बहतर जानते हैं वो कानून के जानकारी है उसको तो देहना पड़ेगा इसको तो देहना पड़ेगा नमबर टू, CCTV केमरा एक बहुती महतफूर्ण एक डिवाइस है इस्पेशली सिटी क्राइम के लिए अभी तो डेबलोब केंट्री में जाएंगे तो गाओं गाओं में भी आपको CCTV केमरा मिलेगा दूसरा चीज, पूलीस लगबक कितने पिछले सालों से यह तो भारते जन्ता पार्टी के कुछ नेता ने भी बोला था कि पिछले कितने सालों से गाओं सभा के साथ जो लोकल पूलिस टेशन के जो मीटिंग होती है वो मीटिंग पता में कितने सालों से नहीं हुआ है तो गौहाटी में भी 60 वार्ड है तो हर वार्ड में एक वार्ड कमिटी होती है जिसके साथ उसको वार्ड सभा बोलते हैं जो कि पूलिस लोकल पूलिस टेशन के साथ में एक मीटिंग होनी चाहिए ता कि वहां के लोकल्स जो नए लोग आए है कोई सस्पेक्टेड लोगे लेकिन फिर बात सवाल वहीं पर आके रुख जाता है कि गाउं सभा करना है या जो वार्ड सभा करना है पुलिस के साथ में और वार्ड कमिटी उसके लिए भी तो में पाउर होना चाहिए जब तक वह एसाइन्मेंन नहीं होगा तब तक वह प्रमोट सॉल्व नहीं होगा और जो जो फ्लोटिंग वाला जो इसू है फ्लोटिंग पॉपॉलेशन के बात कर रहे है डिफिनेटली एक बहुत बड़ा इसू है जो कि जितने भी जो आपके बॉर्डर से रिया में गौांटी सिटी में जो भी एंट्री हो रहा है वहाँ एक अगर इसक्रीनिंग हो उनके ओपर एक नजर रखा जाए तो डिफिनेटली क्राइम पे कंट्रोल किया जा सकता है संसादन की कमी है उस पर ध्यान देना जाए यह वो कहना चाहते हैं सब्सक्राइब करना करना चाहिए और लोकतंतर में विपक्ष की एक सबल भूमिका होती है अगर हमारी कोई कमजोरिया है और विपक्ष अगर उनको दिखाता है तो उनके सुधार करना हमारा नेतिक दाइ लेकिन अभी इन्हों ने दुबे जी ने जो कहा तो पुलीस की जो नागरिक समीती होती है वो यहां गौहाटी में 60 वार्ड है और हर वार्डों में पुलीस के साथ में नागरिकों की एक कमिटी मनाई गई है जो विबिन समय में नागरिकों के साथ में बैठ करकर के वहां क कि जो प्रॉब्लम से उसके पूपर में डिस्केशन करते हैं जैसे बिजन जाने अभी जो सुषाब दिया कि जो भाड़ती लोग आते हैं उनका भी एक प्रोफाइल होना चाहिए जो जो मकान मालिक है उन लोगों को थाने में जमा करना चाहिए तो इस तरह से के डिस्केशन जो है नागरिक समीति की मीटिंग में टाइम टू टाइम में होते हैं और वो लोग हम लोगो जो नागरिक लोग है उनको एवेर रहने के बोलते है कि कोई भी एगर संदिक व्यक्ति आए तो उसकी सुच्छना पुली सुदी जाए प्रमों जी हमारे पास समागी कमी है लेक इसी नोट पर हम यह कहना चाहते हैं कि आज के कारिकरम का जो संदेश है वो यह है कि पूलीस और नागरिकों की सभागिता होने चाहिए कोडिनेशन होने चाहिए तब जाकि इस तरह के अपराद कम होंगे और निशी तो निशी तो निशी तो तोर पर आने वाले दिनों में हम देखेंगे कि गुहाटी में अपरादूं की संक्या कम हो यही आशा करते हैं और इस कारिकरम में फिलहाल इतना ही आप सब का हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार कर दो